दोस्तो बिग बॉस ओडिटी के लाइफ फीड में इस समय घर के अंदर एल्विस यादव ने आखिरकार बता ही दिया गरवालों को कि क्यों जनता उनको इतना प्यार करती है, क्यों जनता उनको इतना सपोर्ट करती है और साथ यसाथ उन्होंने अपने इस्टरकल की कहानी बताई है कि किस तरीक ऐसे उन्होंने अपने करियर की सुरुआत की थी दरहसल दोस्तो मनिशा रानी फुकरा इंसान और एल्विस यादव मीटव की बाते कर रहे थे और Elvis यादोग के बारे में फुकरा इंसान घरवालों को बता रहे थे कि इसके मेट अप में बहुत लोग आते हैं, बहुत प्यार करते हैं इससे ये सुनकर मनिशा रानी कहती है कि अच्छा इतने बड़े आदमी है क्या हम तो इनको हलके में ले रहे हैं कहीं ऐसा ना हो कि बाहर जाने के बाद पता चले हमको कि ये तो बहुत बड़ी चीज़े और ये सुनकर यहाँ पर Elvis को भी थोड़ी हसी आ जाती है, खेर दोस्तो Elvis कित में अपना मीटअप रखा था, तब उनको खुद को नहीं पता था कि उनको जनता कितने सपोर्ट करती है, कितना प्यार करती है और कितने लोग उनके मीटअप में आएंगे और उनकी पहली meetup में हच से ज़दा भीड़ हो गई थी और वो खुद वहाँ से बच-बुचा कर निकले थे ये सारी बात उन्होंने बताई थी वहीं दोस्तों उसके बाद में उन्होंने बताया कि उनके करीर के जो सुरुआ थे वो उन्होंने बहुत ही ज़दा इस्टरकल वरी लाइफ से की उनके पास में पैसे नहीं होते थे फॉन ठीक से अच्छा फॉन नहीं था फॉन से वीडियो बनाते थे लोगों के बीच में जाते थे मम्मी की चुन्नी और डोड के लोगों के साथ प्रेंक किया करते थे और वो वीडियो फॉन से बना बना कर अपलोड किया करते थे उनके पास केमरा तक नहीं था वो अपने दोस्त का केमरा यूज करते थे और दोस्त का केमरे का जो लेंस है 50 mm एक lens उन्होंने खुद अपने पैसे से लेकर आये थे जी हैं दोस्तों उन्होंने अपने सारी कहानी बताई है कि वो बहुत ही मतलब middle class family से थे इतने पैसे नहीं होते थे घरवालों से कभी उनको आर्थिक मदद नहीं मिलती थी वो मांगते नहीं थे घरवालों से और इस तरीके से दीरे दीरे उन्होंने वीडियो बनाना सुरू किया था और एक साल तक उनको एक पैसा तक नहीं मिला था जी हैं दोस्तों उन्होंने बताया कि वीडियो से उनको एक साल तक एक भी पैसा नहीं मिला था, वो लगातार इस्ट्रगल कर रहे थे, लेकिन एक टाइम ऐसा भी आया था, जब उन्होंने हार मान ली थी और वो बाहर पढ़ाई करने के लिए जाने वाले थे, लेकिन फिर उनको धिरे दिरे सकसेज मिल गई, सफलता हसिल हो गई, औ तो हम सभी अच्छे से जानते ही हैं, आज उनके सपोर्ट में कितने लोग, कितनी जनता खड़ी है, यह वाकिए काफी हैरान कर देने वाली ख़बर है, क्योंकि दोस्तों, मैं खुद काफी हैरान हूँ कि एल्विस को कितना सपोर्ट मिल रहा है, फिलाल दोस्तों, एल्वि की हर अपडेट आप तक पहुंचे, सबसे पहले हैं